शरद पवार ने 2 मई 2023 को राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी कि NCP के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है। इस्तीफे के साथ ही उन्होंने भविष्य में चुनाव नहीं लड़ने का भी ऐलान किया है। चार बार के महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री शरद पवार ने जब मुंबई में अपनी आत्मकथा लॉन्च के कार्यक्रम में ये आश्चर्यजनक घोषणा की, तब उनके साथ उनके भतीजे अजित पवार भी मंच पर मौजूद थे। बेटी सुप्रिया सुले कार्यकर्ताओं के बीच में मंच के सामने जो है वो बैठी हुई थी। जैसे ही कार्यक्रम में शरद पवार ने इस्तीफे की बात कही, वहां मौजूद NCP कार्यकर्ताओं और नेताओं ने भावुक होते हुए उनके फैसले का विरोध किया। यहां तक कि कई कार्यकर्ताओं और नेताओं के आंखों में आंसू आ गए। ऐसे में अब सबसे बड़ा सवाल उठ रहा है कि शरद पवार का राजनीतिक यानी पॉलिटिकल उत्तराधिकारी और अगला NCP प्रमुख कौन होगा। यहां यह भी जानना जरूरी हो जाता है कि शरद पवार के परिवार में कौन-कौन है जो इस पद का दावेदार हो सकता है। तो चलिए बताते हैं आपको। शरद पवार गोविंद पवार और शारदा पवार के बेटे हैं। शरद पवार के कुल पांच भाई बहन हैं। चार भाइयों में सबसे बड़े अप्पा साहेब, दूसरे नंबर पर अनंत राव, तीसरे पर शरद पवार, जबकि सबसे छोटे भाई का नाम प्रताप है। शरद पवार की एक बहन भी है जिनका नाम सरोज Patel है, जो कि एक हाउसवाइफ हैं। शरद पवार के सबसे बड़े भाई अप्पा साहेब, जो अब इस दुनिया में नहीं हैं, उनके दो बेटे हैं, राजेंद्र और रंजीत। राजेंद्र जो है वो, वो एग्रो बिजनेस से जुड़े हैं, वहीं रंजीत वाइन इंडस्ट्री से जुड़े हैं। राजेंद्र के बेटे हैं रोहित पवार। अप्पा साहेब यानी शरद पवार के बड़े भाई के पोते रोहित ने पवार परिवार के गृहनगर बारामती से 2017 का जिला परिषद का चुनाव जीता था, मतलब वो राजनीति में है। Ajit Pawar शरद पवार के दूसरे नंबर के भाई अनंतराव पवार के बेटे हैं। अनंतराव पवार के दो बेटे और एक बेटी हैं। सबसे बड़े बेटे श्रीनिवास का कृषि और ऑटोमोबाइल का जो है वो कारोबार है। Ajit Pawar अनंतराव के दूसरे बेटे हैं। अनंतराव की बेटी विजय पाटिल मीडिया में काम करती हैं। अजित पवार की शादी सुनेत्रा पवार से हुई है। अजित पवार के दो बेटे हैं, जय और पार्थ। शरद पवार जो है, उन्होंने शरद पवार ने अजित पवार के बेटे पार्थ पवार को साल 2019 में अपनी लोकसभा सीट से चुनाव के मैदान में उतरने का मौका दिया था। हालांकि चुनाव में पार्थ पवार हार गए थे। कहा जाता है कि अजित पवार के बेटे पार्थ पवार परिवार से चुनाव हारने वाले पहले सदस्य हैं। अब आते हैं शरद पवार के अपने परिवार पर। शरद पवार की पत्नी का नाम प्रतिभा शक्ति है। दोनों की एक बेटी है जिसका नाम सुप्रिया सुले है। सुप्रिया सुले सत्रहवीं लोकसभा में सांसद हैं। सुप्रिया ने बिजनेसमैन सदानंद सुले से शादी की है। शरद पवार के सबसे छोटे भाई प्रताप हैं, जो शराब और मीडिया उद्योग से जुड़े हैं। उनके बेटे अभिजीत भी मीडिया इंडस्ट्री से जुड़े हैं। अब सवाल आता है कि शरद पवार का उत्तराधिकारी, राजनीतिक उत्तराधिकारी कौन? दरअसल NCP के अध्यक्ष पद के लिए शरद पवार के भतीजे Ajit Pawar जो है वो प्रतिद्वंदी के तौर पर देखे जाते हैं। इसके अलावा शरद पवार की बेटी है Supriya Sule को भी परिवार जो है पवार जो उनका उनके उत्तराधिकारी के रूप में माना जाता है। इन दोनों के अलावा फिलहाल पवार परिवार में कोई भी राजनीतिक में राजनीति में फुल टाइम एक्टिव या कह सकते हैं कि अध्यक्ष पद के लिए तैयार नहीं दिखता है। हालांकि शरद पवार ने इस्तीफे के बाद आगे का प्लान भी बताया है। शरद पवार ने बताया कि नए अध्यक्ष के लिए एक समिति बनाई गई है। इस समिति में प्रफुल्ल Patel, दिलीप वलसे पाटिल, अनिल देशमुख और नरहरि शामिल हैं। अब अगला NCP चीफ कौन होगा ये समिति के निर्णय के बाद ही तय हो पाएगा। तो बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए द क्विंट और Quint Hindi.